Before I start this video, मेरे आप सब लोगों से एक दो छोटे छोटे सवाल हैं। मुझे लगता है आप में से ज्यादातर लोग सोशल मीडिया पर एक्टिव होंगे, फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप पर आप किसी ना किसी ऐसे व्यक्ति से कनेक्टेड होंगे जो शायद SSC CGL 2016, 17, 18 से सेलेक्ट हुआ होगा। <clears throat> मेरी आप लोगों से बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप एक काम करना, उन लोगों से जाके पूछना कि भैया, सर, जो भी आप कहते हो कि सर एक बार जरा बताइएगा कि आपका tier 1 कब कंडक्ट किया गया था और आपकी ज्वाइनिंग डेट क्या है, आपने किस तारीख को नौकरी ज्वाइन करी है। आप पूछिएगा एक बार कि सर जब आपके टाइम पे जब पेपर होता था तो SSC अपना कैलेंडर कितने समय पे जारी कर देती थी। आप उनसे एक बार पूछिएगा कि सर जब उस समय आप तैयारी करते थे तो SSC जो अपना डेट देती थी, जो एक टेंटेटिव डेट देती थी, उसको कितना फॉलो करती थी। उनसे आप एक बार ये भी पूछिएगा कि पहले सर जब आप पेपर देते थे तो उसके कितने दिन बाद आंसर की आ जाती थी। आप उनसे ये भी पूछिएगा कि सर जब आप पेपर देते थे तो आपको एग्जाम सेंटर पर क्या-क्या समस्याओं का सामना करना पड़ता था। आप उनसे भी पूछिएगा सर कितने कोर्ट केस हुए थे आपके समय पे। आप जब उनसे सब पूछेंगे तो आपको वो बताएंगे कि क्या कुछ पहले होता था और जो अब नहीं होता है। मैं किसी और की बात नहीं करता, मैं अपनी बात बताता हूं आपको। मैंने SSC CGL 2016 का फॉर्म 2016 के फरवरी मार्च में भरा होगा। पहले तय हुआ था कि पेपर मई जून में होगा, फिर पेपर जो है कुछ अगस्त के अराउंड कंडक्ट किया गया था, ठीक। और मेरी ज्वाइनिंग डेट आपको पता है, मैंने ज्वाइन किया है मई 2018 में। तो आप जोड़िए जरा कि tier 1 से लेकर पेपर के फॉर्म भरने से लेकर मुझे ज्वाइनिंग तक के बीच में कितना समय लगा है। ये सब चीजें आप क्रॉस वेरीफाई कर सकते हो। मेरी भी बात पे भरोसा नहीं है तो किसी ऐसे व्यक्ति से पूछ लो जिस पे तुम भरोसा करते हो। मेरा सवाल यह है, मैं आपको कुछ बताने नहीं वाला हूं, मैं अपना पर्सनल कोई रोना लेकर नहीं आया हूं, पर मेरा आपसे, आपसे एक सवाल है कि आप ये जरा पूछो एक बार, ये थोड़ा पीछे जाकर देखो कि आपको जो ये दिखता है कि SSC आजकल फटाफट एग्जाम कैलेंडर निकालती है, एग्जाम होने के तीसरे दिन आंसर की आती है, एग्जाम की डेट पहले अनाउंस करती है, फिर रिजल्ट आ जाता है। ये जो इतना समय एकदम जो बढ़िया काम चल रहा है कि नोटिफिकेशन आने के छह महीने के अंदर अंदर पूरी एग्जाम प्रक्रिया पूरी हो रही है, ये कैसे हुआ है, ये सब हुआ कैसे है? क्योंकि अगर आपको नहीं पता है तो थोड़ा पीछे जाकर देखो, SSC ऐसी हुआ नहीं करती थी, ये क्यों हुआ है एक बार ये समझो क्यों हुआ है। इसके जवाब मैं आपको बताता हूं सिंपल सी छोटी सी बातों में। सो हेलो एवरीवन, मेरा नाम aman trivedi है, आप इस वीडियो को देख रहे हैं मेरे इस चैनल पर। आप एक बात ध्यान से समझिए, ये जो आपको बदलाव दिख रहे हैं ये एक या दो दिन के बदलाव बिल्कुल भी नहीं है। आपको अगर यदि लगता है कि ये एक दिन में बदलाव हुए हैं, नहीं, लोगों ने इसके लिए संघर्ष किया है, लोगों ने इसके लिए कोर्ट में केसेस किए हैं, लोगों ने इसके लिए सड़क पे उतर के आंदोलन किए हैं, लोगों ने और आपके टीचर्स ने ही बहुत सपोर्ट किया है, तब जाके ये बदलाव हुए हैं। कुछ मत करना, एक बार ही गूगल कर लेना SSC CGL 2016 court cases, एक बार ऐसे गूगल कर लीजिएगा SSC CGL 2017 प्रोटेस्ट। आपको पता लगेगा कि बच्चों ने कितना संघर्ष किया है। तो ये जो बदलाव आपको दिखते हैं, ये बदलाव तब जाकर हुए हैं। अगर आपको लग रहा है ना कि ये बदलाव यूं हो गए हैं, ऐसा नहीं है। <clears throat> मैं कहना क्या चाहता हूं, मेरी बात को ध्यान से समझिए। आप में से कुछ लोगों ने <clears throat> कुछ स्क्रीनशॉट शेयर हुए, कुछ लोगों ने बताया कि सर देखिए ये आपके पीएच कैंडिडेट्स हैं जिनके क्रमबद्ध तरीके से आपके रोल नंबर सेलेक्ट हो रहे हैं। कुछ लोगों ने कहा कि सर यहां पे देखिए एक बार इस तरीके का घपला देखने को मिलता है। आप लोगों ने ये अंदेशा दिखाया, जताया, जिसको लेकर आपके कुछ टीचर्स ने कहा कि ये स्कैम है। फिर आपके कुछ टीचर्स आ गए, उन्होंने कह दिया ये तो कोई स्कैम नहीं है। अब मुझे एक बात बताओ, ये तय कौन करेगा? जवाब देना किसका काम है? कुछ लोग तो अच्छा इस तक आ गए कि ये कह रहे हैं कि <clears throat> एग्जाम कंडक्ट कराने में लाखों करोड़ों रुपए खर्च होता है और कहां से आएगा टैक्स पेयर का पैसा। भैया जब करप्शन होता है तब कहां से पैसा आता है, हैं? और नहीं भी आपके एग्जाम, आपका एग्जाम सही तरीके से हो ये ज्यादा जरूरी है कि जस्ट बिकॉज टैक्स पेयर का पैसा बच जाए और आपके साथ धांधली हो जाए वो ज्यादा जरूरी है। जरूरी ये है ना कि आपका एग्जाम सही तरीके से कंडक्ट किया जाए और अगर उसमें कुछ दिक्कत हो रही है तो वो भी उस संस्था की जिम्मेदारी है, उस, उस एजेंसी की प्रॉब्लम है जो एग्जाम को सही से कंडक्ट नहीं करा पा रही है। हमारी और तुम्हारी इसमें क्या गलती है बताइए? हमारी और आपकी तो इसमें कोई गलती नहीं है ना कि भाई आपने एग्जाम कंडक्ट, आपने तो अपनी तैयारी जिस तरीके से आप कर सकते थे आपने करी, <clears throat> हमने जो आपको, हम आपको जो पढ़ा सकते थे हमने आपको पढ़ाया, लेकिन अगर एग्जाम की प्रॉब्लम, एग्जाम कंडक्ट कराने में कोई प्रॉब्लम हो रही है तो उसको एड्रेस कौन करेगा? उसको एड्रेस तो वही एजेंसी करेगी ना जो जो एजेंसी एग्जाम कंडक्ट करा रही है। तो सवाल उससे पूछा गया है ना, तो जवाब देने के लिए आपके दूसरे गुट के टीचर्स कैसे सामने आ गए? आपके एक गुट के टीचर आके कह रहे हैं कि नहीं नहीं कोई स्कैम नहीं है, बिल्कुल देखो यहां पर ये देखो एक्सेल शीट बना के दे दी हमने और इस एक्सेल शीट में देखो ये डेटा दिया हुआ है, यहां पर तो ये है और इस वजह से ऐसा है वैसा है। अच्छा एक बात बताओ, <clears throat> अगर, अगर बच्चों का स्तर बढ़ रहा है, कई कई कुछ टीचर्स ने लॉजिक दिया बच्चों का स्तर बहुत अच्छा हो गया, हमने इतना अच्छा पढ़ा दिया है कि बच्चे 200 आउट ऑफ 200 कर रहे हैं इसलिए कट ऑफ इतनी हाई जा रही है। लेकिन एक बात बताओ, बच्चों का स्तर हर साल बढ़ रहा है, लेकिन तुम्हारे एग्जाम का स्तर क्यों नहीं बढ़ रहा है? वाई, क्यों ऐसा है? आप एक एग्जाम के लेवल को बढ़ा क्यों नहीं पा रहे हैं? ग्रेजुएट लेवल का एग्जाम है, अगर आप इसमें थोड़ा मैथ्स की डिफिकल्ट प्रॉब्लम को पूछेंगे तो वो आउट ऑफ सिलेबस तो नहीं हो जाएगा, या तुमने पास्ट में पूछा नहीं है। 2017 के एग्जाम में टफ आया था, ये बात जग जाहिर है, है ना। तो आप इंग्लिश में आज भी सारे प्रीवियस ईयर उठा के क्यों पूछ रहे हैं? मैं अंग्रेजी पढ़ाता हूं, मैं आपको एक बात दावे से कह सकता हूं, कोई भी शिक्षक अगर आपसे वो ये कहता है ना कि सब कुछ मेरे नोट से आया है, इसमें कोई बहुत बड़ा दावा नहीं है, क्योंकि अंग्रेजी में पूछ ही आज तक वो प्रीवियस ईयर रहा है। और प्रीवियस ईयर तो यार तुमको हर टीचर पढ़ाता है, मैं भी पढ़ाता हूं, सबको ही पढ़ाता है, तो प्रीवियस ईयर तो सबको ही पढ़ाएगा। और ये तुम्हारी खुद से भी जिम्मेदारी होती है कि तुम प्रीवियस ईयर तो पढ़ के जाते हो, तो उसमें मेरे नोट से चार क्वेश्चन फंस भी गए तो कौन सी बड़ी बात है।
तो जरूरी यह है ना कि SSC को एग्जाम का लेवल बढ़ाना चाहिए। अगर बच्चों को प्रॉब्लम आ रही है, अगर आपके 150 कट ऑफ जा रही है, कट ऑफ हर साल बढ़ रही है, बच्चों का स्तर एज you said बढ़ रहा है, टीचर पढ़ाने वाले लोगों का स्तर बढ़ रहा है, तो तुम्हारे एग्जाम का स्तर बढ़ाने में क्या समस्या आ रही है, मुझे ये बता दीजिए। आप एग्जाम के लेवल को उस लेवल का एग्जाम क्यों नहीं पूछ पा रहे हैं जिस लेवल की तैयारी बच्चे कर रहे हैं? अब आपने वही प्रीवियस ईयर के चार सवाल उठा के पूछ दिए, हर लड़के ने वो लगा के गया है। एक अच्छा बालक जो हो सकता है बहुत अच्छा हो पढ़ने में, लेकिन उस दिन उसका गलती से अगर वहां पे गलत गलत, गलत क्लिक हो गया तो वो तो आउट ऑफ रेस हो गया। सीएचएसएल की कट ऑफ आपकी जो 320 बताई जा रही है, आप एक बार कैलकुलेट करके देखिए आपके पास स्कोप कितना है, कितने क्वेश्चंस गलत कर सकते हो आप। तो प्रॉब्लम लेवल में यदि है तो वो भी SSC ही एड्रेस करेगी ना, कि हम और आप एड्रेस करेंगे। कि वो आपके वो टीचर जो दो टीचर बता रहे हैं कोई स्कैम नहीं है, ये तो देखो एक्सेल शीट, ये रहा डाटा, ये था मेरा कट ऑफ, ये गया है, ये तो होना ही था, इसमें कौन सी बड़ी बात हो। अरे भाई, तो आपका काम नहीं है ना ये, हमारा सवाल SSC से है, SSC जवाब देगा। तो सवाल पूछना हमारा काम है। हम जो मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में आपसे बात कही, ये जो बदलाव हुए हैं क्यों हुए हैं? क्योंकि हमने सही सवाल पूछे। हमने SSC से बार बार सही सवाल पूछे कि आप हमारी ग्रीवेंसेस को एड्रेस करिए, आप हमारे एग्जाम को सही से कंडक्ट कराइए, टाइमली कंडक्ट कराइए। आज देखिए टाइम से कंडक्ट हो रहा है ना एग्जाम। तो अगर हम ये सवाल उठाएंगे, ये जवाब, ये सवाल बार बार पूछेंगे कि भैया एग्जाम का स्तर क्यों नहीं सुधर रहा, तो ये भी SSC ही एड्रेस करेगी ना, तुम और हम तो एड्रेस नहीं करेंगे। तो भैया अगर लेवल को सुधारने की बात आ रही है तो ये बात हम SSC से करेंगे ना। क्या दिक्कत है लेवल को सुधारने में एग्जाम के? क्यों नहीं आपसे एग्जाम बन रहा है एक स्तर का जिससे कि बच्चों को एक अच्छा पेपर मिल पाए? कभी एकदम लो दे दोगे, कभी इतना ज्यादा दे दोगे, नॉर्मलाइजेशन से कभी कुछ गड़बड़ हो जाएगी 2019 के में जो हुआ। दूसरी बात, जो आपने सभी ने स्क्रीनशॉट शेयर कीजिए किए वो सभी को पता है, पीएच कैंडिडेट्स के लिस्ट में प्रॉब्लम दिखी आपको। उसके अलावा आपने SSC एमटीएस की वो न्यूज की क्लिप कट भी देखी होगी जिसमें बताया गया है कि वहां पे कुछ बच्चे पकड़े गए। तो अगर धांधली SSC एमटीएस में हुई, पकड़ी गई, वो कब तभी तो पकड़ी गई ना जब लोगों ने आवाज उठाई। तो अगर आप आवाज उठाओगे तो इसमें भी जांच हो जाएगी, जांच हो जाएगी, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। कोट पहन के ये बताने की जरूरत क्या है कि नहीं नहीं कोई, कोई भी कुछ नहीं हुआ, सब अच्छा है, बिल्कुल बढ़िया चंगा सी, इसकी क्या जरूरत है? तो अगर पीएच लिस्ट में कोई दिक्कत है तो उसको एड्रेस कीजिए। जग जाहिर है ये बात, ये बात एकदम ब्लेटेंट ट्रुथ है, बिल्कुल ही सबको पता है, इसमें कोई भी छुपी हुई बात नहीं है कि पीएच कैंडिडेट्स को स्क्राइब मिलता है। और काफी हद तक ये चीजें होती हैं, <clears throat> ये ऐसी चीजें देखी गई हैं पास्ट में कि स्क्राइब से उनकी कुछ सेटिंग होती है। तो अगर कुछ बच्चे ऐसा कर रहे हैं तो क्या उस बालक का हक नहीं मारा जा रहा है जो पीएच था और जिसके पास पैसे नहीं थे, जिसने सेटिंग नहीं कर पाई? तो क्या इनके साथ अगर कुछ गलत हो रहा है तो वो गलत ही नहीं है, उसको एड्रेस करने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि वो संख्या में कम है, वो कमजोर है, तो कोई जरूरत ही नहीं है उनके, उनको एड्रेस करना ही नहीं है हमें।
और इनके साथ अगर कुछ हो रहा है धांधली तो हमारे साथ में नहीं हो रहा होगा, जनरल वालों के साथ में नहीं हो रहा होगा, बाकी कैटेगरी के लोगों के साथ नहीं हो रहा होगा, इसकी क्या गारंटी है? तो प्रॉब्लम अगर है तो उसको पूछा जाना चाहिए और उसका जवाब जांच एजेंसियों को दिया जाना चाहिए, वो एजेंसी देगी जिससे पूछा गया है। तो सीधी सी बात है, <clears throat> कोई भी स्कैम है या नहीं है इसके विषय में जवाब SSC देगी, इसके विषय में जवाब वो देगी जो जिम्मेदार लोग हैं, इसके विषय में जवाब आपके चार यूट्यूब टीचर, यूट्यूब के टीचर नहीं देंगे, ठीक। और अगर इनके साथ में भी कुछ धांधली देखी जा रही है तो भैया एड्रेस करना भी जरूरी है। अगर इनके साथ हो रहा है तो यूआर के साथ बाकी कैटेगरी के लोगों के साथ नहीं हो रहा होगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है। यहां पे चूंकि कम लोग होते हैं तो पकड़ में आ गया, यहां पे संख्या ज्यादा होती है तो पकड़ में नहीं आएगा, यह भी तो संभव है ना। और बाकी आप सभी से मैं इतना कहूंगा कि जो लोग सिलेक्टेड है उनसे जाके पूछो, क्या किसी के एग्जाम में, किसी के ऑफिस में ऐसे लोग मिलते हैं जहां जो लोग सेटिंग से आते हैं, और अगर ऐसे लोग मिलते हैं तो फिर वो कहां से आ रहे हैं? आ तो यहीं कहीं से रहे होंगे ना। तो उसको एड्रेस कौन करेगा, उसके लिए सवाल कौन पूछेगा? अगर एक भी बच्चा, मैं कहता हूं एक भी बालक, नो मैटर किस कैटेगरी में सेलेक्ट होता है, यूआर से लेके पीएच, ओडब्ल्यूएच, किसी भी ओएचएच कैटेगरी, कोई भी कैटेगरी है, अगर कोई एक भी बालक मैल प्रैक्टिस के थ्रू सेलेक्ट होता है तो इसकी जिम्मेदारी किसकी है? इसकी जिम्मेदारी ना हमारी है, ना आपकी है, ना आपके उन यूट्यूब टीचर्स की है जो कह रहे हैं कुछ नहीं हुआ है सब चंगा सी, उनकी भी नहीं है। जिम्मेदारी उसी संस्था की है जो एग्जाम कंडक्ट करा रही है। हमें 100% फुल प्रूफ एग्जाम चाहिए, उसके लिए हम उसी से सवाल पूछेंगे जो जिम्मेदार है। आपको बात समझ में आई? सिंपल सी चीज है। इसके अलावा अगर आपको लगता है कि भैया कुछ नहीं है तो सिंपल सी बात है, आपने नेम लिस्ट जारी करी, आप सबके मार्क्स की लिस्ट भी जारी कर दो जो कि आप पहले भी करते आए हो। आप इतना हाइड कर ही क्यों रहे हो? ठीक, जो तुम्हारी ये एक फालतू का लॉजिक है ना कि लोगों को पता लग जाएगा किसके कितने मार्क्स हैं, कोई बात नहीं, वो लिस्ट में वैसे भी पता लग जाता है किसी के टीयर वन की टीयर वन निकलने से किसी का एग्जाम नहीं निकल रहा है, क्योंकि आपको पता है क्वालिफाइंग एग्जाम है। तो जो सवाल हैं वो पूछिए, आप बिल्कुल जायज सवाल हैं, जायज सवालों को पूछा जाना चाहिए। जिन बच्चों का टीयर वन निकला है, वेरी मेनी कॉन्ग्रेचुलेशंस, आप लोग टीयर टू की तैयारी करिए। लेकिन जिनका नहीं है और जो आगे की तैयारी में लगे हुए हैं उनके लिए ये जरूरी है ना कि एग्जाम एकदम पांच दूध दूध का दूध पानी की पानी की तरह एकदम क्लियर होना चाहिए ना, कि एग्जाम में मैल प्रैक्टिस हो रही है तो लेट्स इग्नोर इट, हमें क्या करना है, तो वो तो नहीं होगा। और <clears throat> रही बात एग्जाम के जो आपके टीचर्स कह रहे हैं जिनको कोई दिक्कत नहीं है, कुछ नहीं है, सब चंगा सी और बड़ा आराम से वीडियो बना के चले जा रहे हैं, तो भाई उनसे भी जाके एक बार पूछो कि अगर एक भी प्रतिशत का अंदेशा हमें है कि कुछ गलत हो रहा है तो हम क्यों सवाल ना पूछें, आप मुझे ये बताइए।
सवाल पूछने से क्यों रोक रहे हैं, ऐसा क्या दिक्कत है उनको? तो सवाल तो हमें पूछने पड़ेंगे ना, ठीक है। सो <clears throat> इस वीडियो में यहीं तक, मिलेंगे अगले वीडियो में। Till then take very very good care of yourself, have a very great day, take care, bye bye, thank you so much. इसके अलावा आप मेरा ऐप एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, एप्लीकेशन का लिंक यूट्यूब वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से हमारे कोर्सेज वगैरह के विषय में जानकारी ले सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर भी आपको दिया हुआ है, if you have any query regarding our courses आप वहां से पूछ सकते हैं। So will see you in the next video, till then take very very good care of yourself, have a great day, thank you so much.